जय श्रीमन नारायन अगली टिपणी जोन हम कहब उ रामानुजदास श्रीमान गट्टू वेनु गोपाल स्वामी द्वारा बताई गया है ध्याय साथ ज्यान विज्यान योग श्लोक दस बीजम्माम सर्वभूतानाम विधिपार्ध सनातनम बुद्धिही बुद्धिमतामस्मी ते जहा ते जस्विनाम अहम वूम गीता चार श्रीकृष्ण परमात्मा अर्जुन सहित हम सबका ग्यान विज्यान योग के शिक्षा देता हैं परमात्मा कहता है अर्जुन चार प्रकार के लोग हैं जे हम पे बहुत विश्वास करत हैं हमार शरण ले थें हमार पूजा करत हैं अब हम तो कब बताओ अर्जुन कि वे के हैं और किसली हमार पूजा करत हैं और कुछ लोग हमरे पास यह आएके कहा थें कि हे कृष्ण हमका आपके जरूरत है हम आपका चाही थी हम आपके सामने समरपन करी थी तो इस तरह चार तरह के लोग चार तरह के परिणामों के लिए हमार सहारा ले थें यह सभी पुन्यात्मा हैं जब से वे आपन मुख ध् तो जो भी हमार इक्चा होए आओ हम तुरंद श्रिकष्ण परमात्मा के शरन ले के शुरुआत करी और केवल उनही के पूजा करी आओ हम सब श्रिकष्ण परमात्मा के दृष्टी में पवित्र आत्मा बनी ऐसे अभ्यास या साधना का तुरंद प्रारंब करते हुए अथावत दहरावे के प्राज करी वी जम्माम सर्वभूता नाम विध्धिपार्धसनातनम बुद्धिर बुद्धिमता मस्मी ते जहा ते जस्विनाम अहम श्रीमत भगवत गीता के पूरा निचोड श्रीकृष्ण परमात्मा अध्याय 18 के श्लोक 65 से 70 के आठ कर्मों में रख दे हैं श्रीकृष्ण कहिन ये आठ बात माने वाले पे हमार सने हैं ये भक्तन की हम हर प्रकार से सुरक्ष करें श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा कही पूरी श्रीमत भगवत सुने के बाद अर्जुन कहन करिश्य वचनम तवा माने कृष्ण हम तोरे कहे अनुसार ही करब ये कारण कृष्ण अर्जुन पे हर तरह की विजय और सफलता के अनुकंपा करण चला हमों परमात्मा के वचन दी कि हम भी ये आठ करम करब ये वचन से बढ़के कौनों पूजा तब या यज्य नहीं भग हम ये आठ वचन का हब आप सब जने एका अपने मने और बुद्धी में विचार करें ये प्रकार श्रीकिष्ण के निज वचन देज समय परमानन से प्रकाशित श्रीकिष्ण के मुख मंडल के अनुभूती भी करें जै श्रीमन नारायन हमरे आठ वचन ये हैं हमार प्रथम वचन हम आपके ध्यान और चिंतन करब हमार दूसर वचन हे श्रीमन नरायन आपके سमझायनुसर हम सदा आपके भगतर हब हमार तीसर वचन हम आपन सारा कर्म आपके सन्तोष और सेवा के लिए ही करब हमार चौथा वचन जैसा आप कहें, हमका पूरा विश्वास है कि हम आपके हैं और हम सदा आपका करबध नमस्कार पूजन करो हमार पांचवा वशन हे श्रीमन नारायन, अध्याय 18 श्लोक छाँछट में आपके कथन मामेकम शर्णम बरज़ अनुसार केवल आपकी शर्णागत की बात कहीबा श्रीमन नारायन, हम केवल आपक शर्णम में आए हूँ हमरा छटा वशन हे श्रीमन नारायन, अध्याय 18 श्लोक छाँछट में आपके कहें मा शुचह मैं आपके शोक ना करे के उपदेश आनुसार हम शोक ना करब। हमार सात्वा वचन हे श्रीमन नारायन आपने हमरे खातिर श्रीमत भगवत गीता दे के हम पे बड़ी कृपा किये हैं हम नियम से एक श्लोग रोज सुनब्य पढ़ब। हमारा आठ्वा वचन हे श्रीमन नारायन आपने सारे लोग के लिए गीता दी है जी भक्तन गीता के बारे हम नहीं जन दिन हम उन तक आपके अलोकिक बतिया पचावय के प्रयत्न करब। अब हैं हम परमात्मा से आपन आठ वचन बताए श्रीमन नारायन कया वचन देब कि हर दिन जैसा वो कहे हैं हम वैसन करब यह एक महान पूजा है। आवा हम अपने अडिक विश्वास के साथ उनका अपन वचन दी कि हे श्रीमन नारायन आप जैसा कही हैं हम वैसन करब। जैसा आप चही हैं, वैसा है व्योभार करवग, और हम केवल आपर कीलिए काम करवग। श्रीमन नарायाण करिश्ये वचनम तब, माने श्रीमन नारायाण हम आपके निर्धेश आनुसार कार करवग। सर्वं श्रीक्रिष्णा पुण बस्तु जैश्री मन्ना आए बीजम्माम सर्वभूतानाम विद्धिपार्ध सनातनम बुद्धिही बुद्धिमतामस्मी तेजहा तेजस्विनाम आहम वूम् बीजम्माम सर्वभूतानाम विद्धिपार्ध सनातनम बुद्धिर बुद्धिमतामस्मी तेजहा तेजस्विनाम आहम श्री मन्नारायनाम करिष्ये वचनम्तवा सर्वं श्रीक्रिष्णार्पनमस्तु जैश्रीमन नारायना जैश्रीमन नारायन सबय भक्तन से विशिस अनुरूद हमरे जीवन में सारी चीजों में हम ततकाल और प्रभावी परिणाम चाहा थे यही की प्राप्ति के लिए प्रति दिन एक मिनिट व्यतीत करें और नारायनास्त्रम पढ़ाएं नारायन आस्त्रम प्राप्त करें के खातेर नारायन आस्त्रम वेबसाइट www.narayanaastram.org पे जाएके पंजी करण में आपन नाम और एमेल दें आपकी एमेल पे आपको एक नारायन आस्त्रम PDF तुरंत मिल जाए PDF में एक रामायन स्लोक, एक गीता स्लोक और एक विष्णु नामबा तीनों का एक साथ नारायन आस्त्रम कहा जाता है प्रत्य एक वेक्ति के इन स्लोकों के भिन भिन से होजन प्राप्त होते है जब सब 24,000 भक्तन के साथ प्रति दिन अपने नाराणा आस्त्रम के पढ़ात हैं या सुनत हैं तो संपूर्ण रामर्ण पारायान के एक माला, श्रीमत भागवत गीता पारायान के 33 माला, श्री विश्णु सहस्त्र नाम स्त्रोत पारायान के 24 माला प्रति दिन पूरी होत। करें जैस्ष्री मनना रहें